हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। और दोस्तों आज आया हूँ मैं हायर कंपनी की तरफ से इस फ्रिज को चेक करने। इसमें जो दोस्तों शिकायत आ रही है, इसमें कूलिंग नहीं कर रहा है, यानी कि ये हमारा 300 यानी 431 लीटर का हमारा फ्रिज है, यानी साढ़े चार सौ लीटर का, और ये कूलिंग करना बंद कर दिया है। ठीक है, अगर आप लोगों की भी कोई इस प्रकार से प्रॉब्लम है तो वीडियो को आप लोगों को पूरा देखना है। ठीक, तो आज मैं आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा कि ये सारी चीज़ें क्यों होती हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। तो देखिए, सबसे पहले आप लोगों को करना क्या है, यहाँ आ जाते हैं हम बैक कवर पर, और सबसे पहले आप लोगों को बैक कवर को खोलना है। ये जो हमारा कवर होता है, इसमें चार स्क्रू होते हैं, यानी कि चार पेच लगे हुए होते हैं। इन चार पेचों को आप लोगों को खोलना है। बाकी वीडियो को बिल्कुल आप लोगों को लास्ट तक देखना है, तभी कुछ ना कुछ समझ में आएगा। ठीक है, देखिए जब भी मैं कोई वीडियो बनाता हूँ, आप लोगों को नॉलेज भरी वीडियो बनाता हूँ, कुछ ना कुछ अगर मिस्त्री आप लोग बनना चाह रहे हैं तो बहुत कुछ समझने के लिए आप लोगों को मिलता है। ठीक है, तो आप लोग हमेशा कुछ ना कुछ सीखते ही हैं। तो चलिए चारों स्क्रू को यानी चारों पेचों को पहले हम यहाँ पर खोल लेते हैं। पहली बात, अगर आप लोग कहीं भी जा रहे हैं, अगर इस प्रकार से इसे गत्ते पे ये फ्रिज रखा है, आप लोग डायरेक्टली उसको नीचे रखवाएं। मैंने यहाँ पर भी इसको नीचे रखवाऊंगा बाद में। ठीक है, तो आप लोग ऐसी गलती नहीं करवाएं कस्टमर से। आप लोग कहें कि गत्ते से फ्रिज को नीचे रखो उठाए के, क्योंकि नीचे से गलने का खतरा रहता है, उसमें पानी जाता है ना, नीचे डाट होती है, पानी जाएगा तो यहाँ पर रुक जाएगा और रुकने से हमारी जो बॉडी है वो ख़राब होगी। ठीक, तो ऐसा बिल्कुल आप गलती ना करें। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जो दोस्तों पर्दा है वो पीछे का खोल दिया है। अब यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ चेक करनी है, ये चीज़ चेक करनी है कि हमारा जो पंखा है वो चल रहा है या कंप्रेसर चल रहा है या नहीं चल रहा। देखिए दोनों में से एक चीज़ चलनी होती है, या तो हमारा कंप्रेसर चल रहा होगा या फिर पंखा बंद होगा। अगर हमारा पंखा चल रहा होगा तो कंप्रेसर बंद होगा। तो इसमें जो दोस्तों प्रॉब्लम है, उसमें ये प्रॉब्लम है, हमारा फ़ैन तो अच्छी तरीके से चल रहा है, मतलब फ़ैन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठंडा कर रहा है। ठीक है, मगर जो कंप्रेसर मोटर है, ये काली वाली मोटर ही हमारी नहीं चल रही थी। अब नहीं चल क्यों चल रही थी वो आप लोगों को बताता हूँ। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, जो इसकी थर्मोस्टेट होती है उसकी कूलिंग को आप लोगों को पूरा बढ़ाना है। ठीक, क्या करना है, एक रुपये की मदद से देखिए यहाँ पर एक रुपया लेता हूँ। सबसे पहले मैं आप लोगों को ये चेक करना है सबसे पहले। ठीक है, देखिए यहाँ पर मैंने कूलिंग बढ़ा के देखी, अगर कूलिंग बढ़ाने से हमारा कंप्रेसर स्टार्ट होता है तो, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर नहीं होता है, ठीक, अगर नहीं होता फिर आप लोगों को क्या करना है, चलिए बताते हैं आगे। देखिए अब यहाँ पर हमारा कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हुआ है, हमारी कूलिंग पूरी फुल कर दी है, फिर भी हमारा कंप्रेसर क्या हुआ, स्टार्ट नहीं हुआ। अब आप लोगों को देखिए करना क्या है। अब देखिए सबसे पहले पेचकस लेना है और वायर तारा हटा देना है, यानी कि मेन जो लीड होती है हमारे कंप्रेसर की, जिससे हम फ्रिज को चला रहे थे, उसको आप लोगों को बिल्कुल हटा देना, अलग कर देना। ठीक है, अब जो रिले साइड होता है हमारा, उसके ऊपर डीप फ्रिज में कैप लगा हुआ होता है और दो स्क्रू कसे हुए होते हैं। तो आप लोगों को क्या करना है, उन दोनों स्क्रू को खोलना है और जो रिले सेट के ऊपर कैप लगा हुआ होता है काला वाला, ठीक, उस कैप को बड़े ही आसानी के साथ आप लोगों को पीछे की साइड खींचना है, यानी कि ये मान लो कि उसको ओपन करना है, बाहर निकालना है। ठीक है, तो आप लोगों को ओपन इस तरीके से करना है कि उसके साथ में एक कंडेंसर भी ज्वाइंट होता है, वो आप लोग मैं दिखाऊंगा अभी बाद में।
बहरहाल इस तरीके से करना है कि कोई भी तार वगैरह नहीं टूट पाए, बहुत ही आसानी से वो आ जाएगा, पेचकस की मदद से आप करोगे। बाकी तारों में थोड़ा हिल हुआ होता है तो आप लोगों को बड़ी आसानी तरीके से थोड़ा मतलब सावधानी से करना है, ठीक। ये वाला काम करते हुए आप लोग लीड हमेशा यानी कि इसका जो करंट है उसको बिल्कुल काट देना है, लाइट बिल्कुल काट देनी है, लाइट आप लोगों को बिल्कुल नहीं रखनी है। तो चलिए मैं एक बार निकाल देता हूँ। देखिए हमारा जो जैसे ही निकल, निकाला इसको कैप को मैंने, इस कैप के ऊपर एक ज्वाइंट क्या है, एक कंडेंसर हमारा ज्वाइंट होता है, ठीक, जो आप लोग देख पा रहे हैं। तो वो टूटा वगैरह नहीं, मतलब आप लोगों को इस प्रकार से करना है। देखिए हमारा जो क्या है, ये जो कैप है हमारा निकल चुका है। देखिए हमने यहाँ पर कैप को निकाल लिया एकदम अलग, ठीक। अब आप लोगों को क्या करना है, इसकी जो रिले रिले और ओवरलोड होती है उसको निकाल लेना है। यानी कंप्रेसर स्टार्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, फ्रिज में रिले और ओवरलोड का काम चालू करते हैं, ठीक है। जैसे ये है, इसको स्टार्ट करने के लिए ये दो रिले देख रहे हैं, एक रिले है और एक ओवरलोड है, ये दोनों चीज़ें। अब आप लोगों को इन दोनों को चेक करना है कि हमारी जो डिबिया होती हैं रिले और ओवरलोड कहीं ख़राब तो नहीं है। उसके लिए आप लोगों को मीटर लेना है, मीटर को कहाँ करना है, कंटिन्यूटी मोड पर, यानी डायबोर्ड मोड पर ऐसे करना है जो दो आपस में दोनों तारों को मिलाएं तो पी पी की आवाज़ आए, ठीक। देखिए जैसे ही हमने इसको कंटिन्यूटी मोड पर रखा और दोनों आपस में तार हम यहाँ पर मिला रहे हैं तो क्या कि पी पी की आवाज़ आ रही है, ठीक। इस मोड पर आप लोगों को रखना है डायरेक्ट। अब आज सबसे पहले हम रिले को चेक, ओवरलोड को चेक करेंगे। जैसे ही हमने दोस्तों यहाँ पर ओवरलोड चेक करी तो क्या हुआ, हमारी जो कंटिन्यूटी है वो बिल्कुल नहीं आ रही है, यानी कि पूरा संतुष्ट हो गया कि इस कंडीशन में हमारा क्या है, ओवरलोड इस फ्रिज में ख़राब है, ठीक। ये एक तो पता चल गया कि हाँ हमारे फ्रिज में एक गलती है जिससे हमारा कंप्रेसर नहीं स्टार्ट हुआ। फिर हम करेंगे रिले सेट, जो काली वाली रिले सेट है उसको जैसे ही हमने दोस्तों चेक किया, यानी कि वो हमारी बिल्कुल ठीक है, कंटिन्यूटी हमारी आ रही है, यानी कि दिखा रहा है, पी पी की आवाज़ दे रहा है, ठीक। और जैसे ही हम ओवरलोड को चेक करते हैं तो हमारा दोस्तों ओवरलोड यहाँ पर ख़राब है, यानी कि एक पार्ट ये वाला जो ओवरलोड सफ़ेद वाला होता है वो ख़राब है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, हमारा जो फ्रिज है दोस्तों कंप्रेसर है वो स्टार्ट नहीं हो रहा, ठीक। देखिए अब क्या है, ये हमारा स्टार्ट बिल्कुल नहीं हो रहा है। अब आप लोगों को क्या करना है, नया ओवरलोड और नई वो रिले सेट, या तो आप ओवरलोड बदल दें खाली तो कोई भी दिक्कत नहीं है, अगर रिले सेट बदलना चाहते हैं तो रिले सेट भी बदल दें। आप लोगों को एक बात का और ध्यान रखना है, देखिए जैसे ही ये ओवरलोड फूकने का एक महत्वपूर्ण कारण होता है कि हमारे फ्रिज के कम जो वो होते हैं, यानी कि जो करंट होता है वो हाई लेवल का आ रहा होता है, ठीक है। जैसे कि मतलब मान लो हमारे जो वोल्टेज है वो लगभग साढ़े ढाई सौ से ऊपर आ रहे हैं या फिर दो सौ तीस से ऊपर आ रहे हैं। हमारा डीप फ्रिज जो दोस्तों वो काम करता है वो किस लिए किस पर करता है, 220 से 230 के बीच में जब हमारे वोल्टेज होंगे तभी हमारा फ्रिज अच्छी तरीके से चल पाएगा, ठीक है, कूलिंग अच्छी तरीके से कर पाएगा। मान लीजिए 230 से यानी 200 से यानी कि 200 हमारे वोल्टेज आ रहे हैं या 180 वोल्टेज आ रहे हैं, तो दोस्तों कूलिंग की प्रॉब्लम हमारी जब भी आएगी, ठीक। तो हमेशा आप लोग किसी के यहाँ पर जा रहे हैं तो आप लोग हमेशा ये ध्यान रखें कि हमारे जो वोल्टेज हैं वो दोस्तों 200 से यानी कि 220 से 230 के बीच में होने चाहिए, तभी हमारा कूलिंग सिस्टम अच्छी तरीके से काम करेगा, ठीक। अब यहाँ पर हम ओवरलोड को इसको क्या करेंगे, चेंज कर देते हैं, कर दिए मैंने चेंज, और दोबारा वापस कंप्रेसर लगा देते हैं, ठीक है। कंप्रेसर में इसको दोबारा वापस लगा देते हैं।
तो दोस्तों हम यहाँ पर अच्छी तरीके से लगाएंगे, पहले इसको खोल वगैरह को बाद में सेट करेंगे, ठीक। उसको तो आप कर सकते हैं जिस प्रकार से आपने खोला है, वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए मैं थोड़ा आप लोगों को शॉर्ट में बताने की कोशिश करूँगा। देखिए अब क्या करें, हमने हमने दोनों चीज़ों को लगा रहे हैं। यहाँ थोड़ी आप लोगों को मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि यहाँ पर थोड़ी जगह छोटी होती है, तार काफ़ी सारे फैले हुए होते हैं, तो आप लोग उसी प्रकार से मतलब मैनेज करें। अब देखिए ये वाला सॉकेट हमने यहाँ से निकाल दिया था, जिससे मतलब थोड़ी प्रॉब्लम पड़ रही थी हमें निकालने में, तो सॉकेट आप लोग डाल दें। अब हमारा ये काम हो गया फाइनल, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम कंप्रेसर को स्टार्ट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। मेन लीड यानी इसकी जो मेन लीड है उसको लगाएंगे।
पास गजरोले का
अब देखते हैं कि हमारा जो कूलिंग सिस्टम है वो अच्छी तरीके से काम कर रहा है या नहीं कर रहा। अब यहाँ पर फाइनल हो जाएगा कि कंप्रेसर स्टार्ट हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। तो दोस्तों जैसे ही हमने यहाँ पर इसके तार लगाए, हमारा जो कंप्रेसर है वो अच्छी तरीके से काम कर रहा है, यानी कि फ्रिज की जो दिक्कत थी दोस्तों वो एकदम अच्छी तरीके से निपट गई है, ठीक है। यानी कि हमारा जो कंप्रेसर है वो स्टार्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं, और फैन भी अच्छी तरीके से हमारा वर्क कर रहा है। तो यही कंडीशन होती है कूलिंग करने की, नहीं करने की दो तीन कंडीशन होती हैं, वो आप लोगों को मैंने बता दी है। यानी कि आप लोगों का पंखा नहीं चल रहा है फिर भी हमारी कूलिंग कम होगी, कंप्रेसर बंद पड़ा है फिर तो बिल्कुल ही कम ख़त्म होगी, या फिर हमारे वोल्टेज नहीं आ रहे हैं।